Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India. अगर आप RRB Pharmacist Exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग ये चीज जान ही रहे होंगे कि इस साल ऑलरेडी 246 वैकेंसीज आ चुकी हैं और आने वाले समय में काफी वैकेंसीज आने भी वाली हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ऐसे most important topics of Human Anatomy and Physiology जो कि RRB Pharmacist के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इतना आप लोग जान ही रहे हैं कि RRB Pharmacist की जो वैकेंसीज है वो पांच साल में एक बार आती है। तो इन वैकेंसीज को हम लोग ऐसे ही नहीं जाने दे सकते हैं और इसकी तैयारी को और भी आप लोग बेहतर कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊंगी Human Anatomy and Physiology के, जहां से सबसे ज्यादा सवाल पूछे गए हैं। और ये सवाल मैं प्रूफ के साथ आपके सामने दिखाऊंगी कि किस पेपर में, ठीक है, किस, अ, Pharmacist Exam में कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, शुरुआत करते हैं, चैप्टर वाइज हम लोग चलेंगे और चैप्टर वाइज समझेंगे कि कौन सा जो टॉपिक है, फॉर एग्जाम्पल कि एक चैप्टर है, उस चैप्टर में कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से सवाल पूछा गया है, इस तरीके से डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं हमारे पहले चैप्टर के साथ जिसका नाम है सेल फिजियोलॉजी। सुनने में बहुत इजी चैप्टर लगता है और है भी, काफी इजी चैप्टर है। बहुत ज्यादा डीपली आपको इसके अंदर नहीं पढ़ना है, बहुत ज्यादा, अ, मतलब बहुत ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना होता है, लेकिन यहाँ से काफी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये सवाल पूछे गए हैं कुछ चुनिंदा टॉपिक से, जैसे कि सेल जंक्शंस, यानी कि क्या-क्या आपके सेल जंक्शंस होते हैं जिसके अंदर आपके पास, अ, जैसे गैप जंक्शन है, टाइट जंक्शन है, इन तरीके के सवाल पूछे जाएंगे। फिर दूसरा आता है ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म, जिसमें एंडोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस, ये सारी चीजें आ जाती हैं। इसमें एक और चीज मैं ऐड करूंगी, सेल ऑर्गेनेलीज, इसको भी मत छोड़कर जाइएगा। ठीक है, डायरेक्ट सवाल पूछे गए हैं, सेल ऑर्गेनेलीज से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं और वहीं पर होमियोस्टेसिस भी है जहां से एक दो क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, तो अब मैं बात करती हूँ कि इस प्रीवियस ईयर में इस एक चैप्टर से किस किस आपके Pharmacist Exam में क्वेश्चन पूछा गया है। तो एमपीएससी 2023 में सवाल आया है, इसी के साथ एएमसी 2022 में क्वेश्चन पूछा गया है, दिल्ली गवर्नमेंट Pharmacist Exam में 2021 में सवाल पूछा गया है, वीएमसी 2021 में सवाल पूछा गया है और डीएचएस में क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चंस, ये जो मैं आपसे बात कर रही हूँ, ये मैं एक प्रूफ के साथ बात कर रही हूँ, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चंस मैंने इस बुक से उठाए हैं जो कि है Mission Pharmacist. आप लोग इसके बारे में जान ही रहे होंगे। देखिए, एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगी, कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो एग्जैक्ट उठकर आ जाते हैं, सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नहीं, एग्जैक्ट सवाल कभी भी नहीं आते हैं, ना आए हैं ना आएंगे। लेकिन उससे आपको ये आइडिया मिल जाता है कि आपको प्रायोरिटी किस टॉपिक को देनी है, प्रायोरिटी किस चैप्टर को देनी है, किस एक पर्टिकुलर चैप्टर को देनी है, है ना, कहाँ से सबसे ज्यादा सवाल पूछे गए हैं या आने वाले समय में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो उसी के लिए आपके पास एक बुक जरूर होनी चाहिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, जो कि है ये बुक। और इसी बुक से मैंने ये सारे के सारे जो इवैल्यूएशन है क्वेश्चंस का ये लिया है, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है ब्लड, एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, मतलब इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, इस पर आप जितने भी स्टार मार्क बनाओगे उतने कम है। क्वेश्चन आप देख ही सकते हो कितने सारे पूछे गए हैं। अब टॉपिक क्या क्या है जहां से सवाल आते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है composition of blood, RBC, WBC, white blood cell, red blood cell, platelet, plasma, हर एक चीज से। सेम एज होम्योस्टेसिस, तुम्हारी बॉडी का जो होम्योस्टेसिस है वो कैसे रेगुलेट करता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ठीक है। फिर ब्लड ग्रुप से डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आया है ब्लड ग्रुप से, ठीक है, कि यूनिवर्सल डोनर कौन है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है, दोनों सवाल आए हैं, ठीक है। उसी तरीके से मैकेनिज्म ऑफ क्लोटिंग क्या है, ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स इसके अंदर आ जाएंगे आपके, और डिसऑर्डर्स क्या क्या हो सकते हैं। मतलब मेन कर अगर बात करें तो इसमें से कुछ भी आपको छोड़ना नहीं है। ये एक ऐसा इकलौता चैप्टर है जिसका हर एक पॉइंट, हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है और हर एक टॉपिक से आया है क्वेश्चन, ठीक है। एक ये वाला चैप्टर है, एक और मैं आपको बताऊंगी जो सेकंड लास्ट चैप्टर है आपके पास, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं कि क्वेश्चन कब कब पूछे गए हैं। एम्स पटना 2023 में सवाल आया है, उड़ीसा फार्मासिस्ट 2023 में चार सवाल पूछे गए हैं, ठीक है, चार क्वेश्चन एक ही पेपर में, एक ही चैप्टर से, ठीक है। यूपी एनएचएम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, मोहल्ला क्लिनिक 2022 के अंदर छह सवाल पूछे गए हैं, सिक्स क्वेश्चन, ठीक है, इसी एक चैप्टर से। उड़ीसा फार्मासिस्ट 2021 में तीन सवाल आपसे पूछे गए हैं इस एक पर्टिकुलर चैप्टर से। इसके बाद केपीएससी में दो सवाल पूछे गए हैं, सीजीएचएस हैदराबाद में दो सवाल, सीजीएचएस जो हैदराबाद फार्मासिस्ट एग्जाम होता है उसके अंदर दो सवाल आपसे पूछे गए हैं। बिहार फार्मासिस्ट एग्जाम में चार सवाल पूछे गए हैं इसी एक चैप्टर से, और इसरो फार्मासिस्ट एग्जाम में दो सवाल पूछे गए हैं इसी एक चैप्टर से। तो आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि कितने सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जो इस एक इकलौते चैप्टर से आए हैं। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है जीआईटी यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, अगेन काफी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले स्ट्रक्चर क्या है जीआईटी का, इसके ऑर्गन्स क्या क्या हैं, उन ऑर्गन्स के पर्टिकुलरली फंक्शंस क्या क्या हैं, और इसके बाद प्रोसेस ऑफ डाइजेशन क्या है, ठीक है, यानी कि आपके पर्टिकुलरली ऑर्गन्स क्या क्या काम करते हैं डाइजेशन में, ठीक है, एंजाइम्स जिसके अंदर आ जाते हैं, जूसेस इसके अंदर आ जाते हैं, क्लियर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस एक चैप्टर के। इसके बाद आपको देख लीजिए कहाँ कहाँ से सवाल पूछा गया है। एम्स पटना 2023 में दो सवाल पूछा है, आरआरबी 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है, इसरो Pharmacist Exam में क्वेश्चन पूछा गया है, मोहल्ला क्लिनिक 2023 में क्वेश्चन पूछा गया है, एमपी एनएचएम में दो सवाल आए हैं जीआईटी से, केरला पीएससी में तीन सवाल पूछे गए हैं, राजस्थान Pharmacist Exam में दो सवाल पूछे गए हैं गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से। क्लियर। फोर्थ हमारे पास चैप्टर है रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम से मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी। देखो, पहली चीज कि आपको छोटी-छोटी चीजों पर ध्यान नहीं देना, बहुत ज्यादा डिटेल में ध्यान नहीं देना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अ, सवाल ऐसे नहीं आएगा कि आप हमें वो बता दीजिए कि नोज के अंदर कौन सी बोन पाई जाती है, इस, इस तरीके से सवाल नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। या आपसे ऐसे नहीं आएगा कि, अ, ट्रैकिया के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, क्लियर। या फिर सवाल ऐसे नहीं आएगा कि आप क्या चीज इनहेल करते हो, क्या एक्सहेल करते हो, इतने सिंपल सवाल पूछे नहीं जाते हैं। आपको डिटेल पर ध्यान देना है इस चैप्टर में, रेस्पिरेटरी सिस्टम में। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहली चीज रेस्पिरेटरी ऑर्गन, आपका जो लंग्स है, ठीक है, लंग्स के अंदर क्या क्या चीजें प्रेजेंट होती है, क्या डिफरेंस है राइट एंड लेफ्ट लंग के बीच में, क्या डिफरेंस है, इस तरीके से ध्यान देना है। फिर रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म क्या है, किस तरीके से आप O2 और CO2 को ट्रांसपोर्ट करते हैं, है ना, किस किस फॉर्म में ट्रांसपोर्ट किया जाता है। Same as respiratory volumes and capacities, most important question आते हैं यहाँ से, ठीक है। चलिए तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस तरीके से, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इससे बहुत इजी चैप्टर नहीं, इससे बहुत इजी क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। ये वाला एक ऐसा चैप्टर है जहाँ से डिटेल में सवाल आते हैं, ठीक है। चलो तो दिल्ली गवर्नमेंट 2023, अ, Pharmacist Exam के अंदर सवाल आया, एमपी फार्मासिस्ट 2020 में तीन सवाल पूछे गए हैं इस एक चैप्टर से। इसरो Pharmacist Exam में दो सवाल पूछे गए हैं इस एक चैप्टर से, और भी होंगे, ठीक है, और भी एक दो आपके, अ, जो छूट गए हैं मेरे से, आप लोग चेक कर सकते हैं। और मैं इस बुक के बा-, बारे में बात कर रही थी जिसका नाम है Mission Pharmacist. और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि प्रीवियस ईयर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर आपके सिलेक्शन को लेकर, ठीक है। तो इस बुक के अंदर आपको प्रीवियस तीस सालों के एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिल जाएँगे, तीस सालों के प्लस फाइव Model Papers, ठीक है, ताकि आप प्रैक्टिस कर सको। और ये बुक, एक और इंफॉर्मेशन है कि ये जो बुक है ये आप Flipkart से ऑर्डर कर सकते हैं विद COD, यानी कैश ऑन डिलीवरी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो चैप्टर है वो है chapter number five, autonomic nervous system, ठीक है, एएनएस। देखो एएनएस यहाँ भी जरूरी है, फार्माकोलॉजी के अंदर भी इंपॉर्टेंट है, तो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एक जगह पढ़ लो, दो, दो सब्जेक्ट्स के अंदर आपको इसका काम आने वाला है। चलिए इसके अंदर आपको एएनएस की फिजियोलॉजी यानी सिंपैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक एंट्रक नर्वस सिस्टम के बारे में पता होना चाहिए। बेसिक बेसिक सी चीजें पूछी जाती है एचएपी के अंदर एएनएस से, ठीक है, ये भी मैं आपको बता दूँ, बहुत डिटेल में नहीं आता है एएनएस से। यहाँ पे पूछा जाएगा कि सिंपैथेटिक का आपके लंग्स पर क्या असर होगा, आपके ब्लड वेसल्स पर क्या असर होगा, पैरासिम्पैथेटिक कैसे अफेक्ट करता है, इस तरीके के सवाल आते हैं, ठीक है। और दूसरा है mechanism of transmission of nerve impulses, ठीक है, नर्व इंपल्स, ये यहाँ भी इंपॉर्टेंट है, ये सीएनएस के अंदर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो तो एक जगह पढ़ लो, दोनों चैप्टर में आपका काम हो जाएगा। सवाल कहाँ कहाँ से आए हैं? दिल्ली गवर्नमेंट Pharmacist Exam 2023 में सवाल पूछा गया है, एमपी फार्मासिस्ट 2020 में चार सवाल पूछे गए हैं, इसरो फार्मासिस्ट 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, वीएमसी 2021 में दो सवाल आपके आए हैं एएनएस से, एचएपी का एएनएस, ये याद रखिएगा, Human Anatomy and Physiology का जो एएनएस है, सवाल आते हैं आपके फार्माकोलॉजी से भी आते हैं एएनएस से सवाल, तो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। और इसी के साथ एनसीएल फार्मासिस्ट 2020 में भी इस एक चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास है एक अगेन वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि है सेंस ऑर्गन। सेंस ऑर्गन में कुछ नहीं छोड़ना है, जितने भी आपके पास सेंस ऑर्गन है पांच ही है, ठीक है। इनके एनाटॉमी और फिजियोलॉजी दोनों इंपॉर्टेंट है, eye, ear, nose, tongue and skin, पांचों, ठीक है। ये मैं लिख देती हूँ कि एनाटॉमी भी इंपॉर्टेंट है और इनकी फिजियोलॉजी भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अगर आप मेरे से पूछेंगे कि इन पांचों सेंस ऑर्गन में से सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, तो वो है आई और दूसरा है ईयर, सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इनको आप अगर ऊपर ऊपर से पढ़ रहे हो, आई और ईयर को डीपली पढ़कर जाना, क्योंकि इनके स्ट्रक्चर से सवाल पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, इस बुक में सब कुछ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और दूसरा ईयर की फिजियोलॉजी से, जैसे कि यूट्रिकल सेक्यूल का काम बता दो ऐसे, ठीक है, आपका वेस्टिबुलर अपैरेटस क्या काम करता है, ऐसे सवाल पूछे गए हैं, ठीक है। चलो तो एम्स पटना 2023 में भी क्वेश्चन आया है, आरआरबी 2019 में, इसरो में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, मोहल्ला क्लिनिक 2023 में क्वेश्चन पूछा गया है, एमपी एनएचएम में तीन सवाल पूछे गए हैं सेंस ऑर्गन से, और मेरे हिसाब से इन तीन सवालों में से एक सवाल आय का जरूर होगा, ठीक है। केरला पीएससी के अंदर सवाल पूछा गया है, राजस्थान फार्मासिस्ट 2012 में क्वेश्चन पूछा गया है इस एक चैप्टर से, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर में इसका काफी इंपॉर्टेंट रोल रहा है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट चैप्टर है स्केलेटल सिस्टम। अब स्केलेटल सिस्टम, आप मेरी बात मानिए, हर एक Pharmacist Exam में दो सवाल या चलो एक सवाल आता ही आता है, आता ही आता है। एक ब्लड है, एक स्केलेटल सिस्टम है और तीसरा है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। तीन ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो हर एक गवर्नमेंट Pharmacist Exam में एक सवाल एटलीस्ट यहाँ से पूछा ही पूछा जाता है, ये स्किप नहीं करेंगे, ठीक है। इसको बिल्कुल भी स्किप मत करके जाइएगा। इसमें आपको क्या चीज पढ़नी है, सबसे पहले एक्सियल और अपेंडिकुलर रट लो, ठीक है। और दूसरा, दूसरी चीज जो यहाँ पर है वो है जॉइंट्स के बारे में, ठीक है। डिसऑर्डर्स अलग की चीज है, लेकिन जॉइंट के क्लासिफिकेशन ये मत छोड़कर जाइएगा, ठीक है। डायरेक्ट सवाल आए हैं, मैंने देखे हैं, डायरेक्ट सवाल पूछे गए हैं। जैसे कि सवाल आया है कि आ, बता दो थंब का कार्पल है ना, और मेटाकार्पल, इनके बीच में कौन सा जॉइंट है, ऐसे सवाल। एटलस और एक्सिस के बीच में कौन सा जॉइंट है, शोल्डर जॉइंट कौन सा होता है, नी में कौन सा जॉइंट है, ठीक है, स्कैपुला और जो ह्यूमरस है ये कैसे जुड़ता है, ऐसे सवाल पूछे गए। क्लियर? तो जॉइंट से सवाल काफी आते हैं। चलिए तो सवाल देख लो आप, एम्स पटना 2023 में, आरआरबी 2019 में, इसरो में, मोहल्ला क्लिनिक 2023, एमपी एनएचएम में दो सवाल, केरला पीएससी में, राजस्थान फार्मासिस्ट में दो सवाल, सीजीएचएस हैदराबाद 2019 में, ईएसआईसी फार्मासिस्ट 2016 में, सब में आपका एक एक दो दो क्वेश्चन पूछे ही गए हैं स्केलेटल सिस्टम से। ठीक है, तो इसको भी अगर तुम स्टार मार्क बना लोगे तो कोई गलत नहीं हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। ठीक है, इससे अगला हमारे पास चैप्टर है चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है central nervous system. Again important है। पहली चीज आप पार्ट्स और फंक्शन जरूर करके जाइएगा ब्रेन के, स्पाइनल कॉर्ड से ज्यादा सवाल नहीं आते, ये भी मैं क्लियर कर दूं। ठीक है, चलिए तो मैं आपको एक क्वेश्चन बता भी देती हूँ कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से एम्स पटना 2023 में कैसा सवाल पूछा गया है। सवाल आया है कि जो मेनिंजेस होती हैं यानी लेयर्स होती हैं आपके सीएनएस के ऊपर, ब्रेन के ऊपर और स्पाइनल कॉर्ड में, वो, uh, meninges are three thin membrane that protect the central nervous system, which of the following is not of them. ठीक है, तो आपको ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, एरेक्नॉइड, पाया, मीडियन सल्कस और ड्यूरा मैटर। उसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा that should be median sulcus, क्योंकि ड्यूरा मैटर, पाया मैटर और जो आपके पास एरेक्नॉइड है वो तीनों लेयर्स प्रेजेंट होती हैं आपके ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के चारों ओर। क्लियर? तो ये सवाल है नाइन्टी फोर्थ और ये एम्स पटना में पूछा गया है। इस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट हमारे पास इसके अंदर है नर्व इंपल्स ट्रांसमिशन। मैंने आपसे कहा था कि ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर भी इंपॉर्टेंट होगा और यहाँ से देख लो सवाल एम्स पटना 2023 में पूछे गए हैं दो सवाल, आरआरबी 2019 में, इसरो में, मोहल्ला क्लिनिक 2023 में, एमपी एनएचएम के अंदर, केरला पीएससी, एमपी फार्मासिस्ट 2017, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि पूछे गए हैं इस एक पर्टिकुलर चैप्टर से। नेक्स्ट सवाल हमारे पास है urinary system. Next chapter urinary system में बहुत इजी चैप्टर है अपना, बहुत आसान चैप्टर है। ठीक है, तो इसमें ये तो है ही अपना किडनी है, यूरेटर है, इनके स्ट्रक्चर नॉर्मली पता होते हैं सभी को, ये कर लेना एक बार। ठीक है, और दूसरा यूरिन फॉर्मेशन कैसे होता है, और तीसरी चीज जीएफआर, जीएफआर से रिलेटेड हर एक चीज। ठीक है, कि जीएफआर नॉर्मल कितना होता है, जीएफआर होता क्या है, इसके बाद जीएफआर अगर कम हो जाए तो उस कंडीशन में हमारी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है, कैसे उसको रेगुलेट किया जाता है, मतलब हर एक चीज जीएफआर से रिलेटेड। ठीक है, यहाँ से सवाल आए हैं।
चलो आरआरबी 2019 में तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं इस चैप्टर से। इसरो Pharmacist Exam में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। मोहल्ला क्लिनिक 2023 में क्वेश्चन आया है। एमपीएनएचएम में दो सवाल, केरला पीएससी में तीन सवाल और राजस्थान फार्मासिस्ट में दो सवाल पूछे गए हैं यूरिनरी सिस्टम से। और भी होंगे जो मेरे से छूट गए होंगे, लेकिन आप चेक कर सकते हैं इस बुक के थ्रू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है एंडोक्राइन ग्लैंड, ठीक है। अब एंडोक्राइन ग्लैंड में क्या ही छोड़ोगे तुम, तुम खुद ही सोचो, ये एक ऐसा चैप्टर है इसके अंदर आप क्या ही छोड़ पाओगे, है ना। सबसे पहली चीज ऑर्गन, ऑर्गन के हॉर्मोन्स और उनके ज्यादा या कम सिक्रीट होने से क्या प्रॉब्लम होती है, यही तीन चीज तो पढ़नी होती है आपको इस चैप्टर में, क्या ही छोड़ पाओगे। तो ये तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब सवाल आया है उड़ीसा फार्मासिस्ट 2023 के अंदर, यूपीएनएचएम 2023 में, मोहल्ला क्लिनिक 2022 में तीन सवाल पूछे गए हैं इस चैप्टर से। उड़ीसा फार्मासिस्ट 2021, अ, में भी सवाल पूछा गया है, केपीएससी में दो सवाल आए हैं, दिल्ली गवर्नमेंट Pharmacist Exam में दो हजार, अ, 2021 में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद बिहार फार्मासिस्ट में आया है, ईएसआईसी फार्मासिस्ट के अंदर क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो काफी क्वेश्चंस आए हैं एंडोक्राइन ग्लैंड से भी, ठीक है। चलो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में इंपॉर्टेंट है मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का स्ट्रक्चर विद देयर फंक्शन, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट मेंस्ट्रुअल साइकिल, एक ऐसी चीज जहाँ से सवाल आता ही आता है, ठीक है, आएगा ही आएगा, कैसे भी पूछा जा सकता है, क्लियर। चलो देख लीजिए कि कौन कौन से आपके एग्जाम में सवाल पूछा गया है। एम्स पटना में भी उड़ीसा फार्मासिस्ट 2023 में चार सवाल हैं, ठीक है। यूपीएनएचएम के अंदर दो क्वेश्चन, मोहल्ला क्लिनिक 2022, अ, 2022 के अंदर तीन सवाल, उड़ीसा फार्मासिस्ट 2021 में आपके सवाल पूछे गए हैं, केपीएससी में दो सवाल, सीजीएचएस हैदराबाद में दो क्वेश्चन और बिहार फार्मासिस्ट में चार सवाल आए हैं इस एक चैप्टर से। क्लियर? मैं ये ऐसे नहीं बोल रही हूँ, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि मैं ये प्रूफ के साथ बोल रही हूँ और ये मेरे पास जो बुक है इसमें से है, ठीक है। प्रीवियस ईयर बेस्ड इवैल्यूएशन है ये चैप्टर्स का कि किस तरीके से सवाल आए हैं, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो चैप्टर है हमारा last chapter, that is cardio, second last chapter है बेसिकली कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, सबसे जरूरी है, मतलब the most important chapter of Human Anatomy and Physiology, ठीक है, along with blood and skeletal system, ठीक है। Again most important chapter, heart का स्ट्रक्चर, हार्ट का फंक्शन, ब्लड का फ्लो, कार्डियक साइकिल, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, सब इंपॉर्टेंट है, सब कुछ, कुछ छोड़कर मत जाइएगा बस इस एक चैप्टर से, ठीक है जी।
चलिए, एम्स पटना 2023 में चार सवाल, उड़ीसा फार्मासिस्ट 2023 में क्वेश्चन, यूपी एनएचएम से दो सवाल, मोहल्ला क्लिनिक 2022 में सेवन क्वेश्चन पूछे गए हैं इस एक चैप्टर से, उड़ीसा फार्मासिस्ट 2021 में तीन सवाल, केपीएससी में तीन सवाल, सीजीएचएस हैदराबाद में दो सवाल, बिहार फार्मासिस्ट में फोर क्वेश्चन और इसरो में तीन क्वेश्चन। और क्या चाहिए इससे ज्यादा क्वेश्चन और क्या ही एक्सपेक्ट कर रहे हो तुम, सोचो जरा, एक चैप्टर से इतने क्वेश्चन। ठीक है, तो आप खुद ही इमेजिन कर सकते हो कि ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जहां से सवाल पूछे ही पूछे जाते हैं। ठीक है, एक दो क्वेश्चन अगर छूट गया हो तो आप ऐड कर सकते हैं। क्लियर? चलो, तो ये आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स से along with their important topic, और जैसे कि मैंने आपसे कहा कि इनसे आपको एक ऐसा आइडिया मिल जाता है कि आपको किस टॉपिक को अपनी प्रायोरिटी बनानी है, किस टॉपिक पर सबसे ज्यादा ध्यान देना है, ठीक है, किसको सबसे अच्छे से पढ़ना है और क्या चीज आप थोड़ा कम पढ़ोगे तो चल जाएगा, है ना। इस चीज से आपको ये आइडिया मिलता है। तो I hope कि इस वीडियो से आपको काफी हेल्प मिलेगी आपके RRB Pharmacist Exam में या किसी और भी अगर आप लोग Pharmacist Exam की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी। तो अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं, और इसी के साथ आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सबकी लिंक प्रोवाइड कराई गई है, आप वहां से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि अपडेट्स, कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आपको तभी मिल पाती है। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with Pharmacy India. Thank you.